हेलो बच्चों, अब ये कहानी है बॉइलिंग पॉइंट की। बॉइलिंग पॉइंट का मतलब वो कब वेपर बन के उड़ जाए। तो बॉइलिंग पॉइंट डिपेंड किस बात पे करता है? इंटरमोलिकुलर फोर्सेस पे। जितने ज्यादा इंटरमोलिकुलर फोर्सेस होंगे उतनी अच्छी बॉइलिंग पॉइंट होती है। अब ये इंटरमोलिकुलर फोर्सेस मेनली कौन-कौन से होते हैं जहां जो बॉइलिंग पॉइंट को डिसाइड करें? तो एक तो तुम्हारा होता है हाइड्रोजन बॉन्डिंग, जिसका मतलब होता है एसोसिएशन, घुलना, पार्टिकल को पकड़ के रखना, स्ट्रॉन्ग बॉन्डिंग बनाना। तो ये एच बॉन्डिंग की वजह से। अब एच बॉन्डिंग कौन दिखाता है? जब एच जुड़ा हो एफ ओ एन में से किसी के साथ, लाइक अमोनिया, पानी, एच एफ, ये सब एच बॉन्डिंग दिखाते हैं। दूसरा लार्जर सरफेस एरिया, अगर सरफेस एरिया बड़ा होगा तो ऑब्वियसली बात है वैंडरवॉल फोर्स ज्यादा होंगे। अगर ब्रांच नहीं होगा तो वैंडरवॉल फोर्स ज्यादा होंगे, सरफेस एरिया ज्यादा होगा। अगर ब्रांच हो गया तो सरफेस एरिया कम हो गया, तो वैंडरवॉल फोर्स भी क्या हुआ, कम हुआ। तो पहला एम क्या था कि जितनी ज्यादा एच बॉन्डिंग उतना ज्यादा बॉइलिंग पॉइंट। जैसे एक मेरा बच्चा है तनिष्क, दिल का बड़ा अच्छा बच्चा, बट बड़ा ही शैतान, कुछ भी काम दे दो उसको आप, बनता है नादान और अनजान, बट उसकी एसोसिएशन मुझसे बड़ी है अच्छी, इसलिए उसकी हर झूठी बात मुझे लगती है सच्ची। तो स्ट्रॉन्गर एच बॉन्डिंग मतलब स्ट्रॉन्गर बॉन्डिंग, तो स्ट्रॉन्गर इंटरमोलिकुलर फोर्स, तो ज्यादा एच बॉन्डिंग, तो ज्यादा बॉइलिंग पॉइंट। ठीक है। अच्छा, दूसरा रीजन है सरफेस एरिया। तो हम कहते हैं larger the surface area higher the boiling point. अब तनिष्क का अगर मैं कंपैरिजन करूं मेरे एक और बच्चे से, धनराज, जो कि है बहुत लंबा, चौड़ा एंड बिगर इन साइज, इसलिए हर टग ऑफ वॉर में वो जीतता है प्राइज। तो अगर सरफेस एरिया बढ़ा है तो वैंडरवॉल फोर्स बढ़े, तो एच बॉन्डिंग भी क्या, सॉरी, तो बॉइलिंग पॉइंट भी क्या होगी, ज्यादा होगी। समझे? तो ध्यान रखना कि सबसे ज्यादा बॉइलिंग पॉइंट कार्बोक्सिलिक एसिड में होगी, क्योंकि वहां पे ज्यादा हाइड्रोजन बॉन्डिंग है, then alcohols में होती है। अच्छा, एल्डिहाइड, कीटोन और ईथर, इनमें बॉइलिंग पॉइंट का रीजन क्या है? Dipole dipole forces. Aldehyde में ज्यादा डाइपोल फोर्स होगा, क्योंकि वहां पे अगर हम C H three C H O लें तो एक कार, एक कार्बन सी एच थ्री लगा, एक सी एच ओ लगा हुआ है और डबल बॉन्ड ओ होता है। कीटोन में एल्डिहाइड से कम डाइपोल फोर्स होगा क्योंकि दो कार्बन लगे हैं, नॉन पोलर ग्रुप। अच्छा, क्योंकि एल्डिहाइड कीटोन में डबल बॉन्ड ओ लगा हुआ था, तो double bond O single bond O से ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव होता है, तो ज्यादा पोलैरिटी लेके आएगा डबल बॉन्ड ओ। तो ईथर में जो बॉइलिंग पॉइंट होगी वो इन दोनों से कम होगी। और लास्ट में क्या होगा, हाइड्रोकार्बन। समझे? अब तुम्हारी किताब में एक सवाल है एनसीईआरटी में, क्लोरोफॉर्म, ब्रोमोफॉर्म, आइडोफॉर्म। अब देखो सब में कार्बन तो एक ही है, फर्क किसका है? क्लोरीन का, ब्रोमीन का, आयोडीन का। तो जहां पे मॉलिक्यूलर मास बढ़ गया वहां पे बच्चे बॉइलिंग पॉइंट बढ़ गई। तो आइडोफॉर्म की बॉइलिंग पॉइंट इन दोनों से ज्यादा हो गई क्योंकि मॉलिक्यूलर मास साइज बढ़ गया, समझे? तो अगर कभी ब्रांचिंग हो जाती है, मान लो ब्यूटेन लिखा है चार कार्बन और तुम उसको जो है टू मिथाइल प्रोपेन लिख दो, तो फॉर्मूला तो general formula, molecular formula same ही है इसका, बट क्या टू मिथाइल प्रोपेन में ब्रांचिंग हो गई, तो ब्रांचिंग की वजह से सरफेस एरिया क्या हो गया? कम हो गया, तो बॉइलिंग पॉइंट क्या हो जाएगी? कम हो जाएगी। समझ गए इस बात को? तो अगर मान लो अमोनिया का केस लें और एनिलीन का केस लें, देखो दोनों में एच बॉन्डिंग है, लेकिन अमोनिया पानी में ज्यादा सॉल्युबल है। अब क्या, अब क्या दिक्कत आ गई भाई? एनिलीन में ज्यादा नंबर ऑफ कार्बन है, तो नॉन पोलर कैरेक्टर बढ़ गया वहां पे, ठीक है, तो हाइड्रोफोबिक हो गया वो, तो वहां पे एसोसिएशन कम हो जाएगा, तो बॉइलिंग पॉइंट कम हो गई। समझे बच्चे? मिलते हैं एक और नई कहानी के साथ। Thank you so much.